कि सभी को जैन दोस्तों आप सभी का हर्दिक सौगत है हमारे यूट्यूब चैनल पे तो आज हम आपके लिए एक नई और एक इंट्रस्टिंग वीडियो लेके आए हैं तो इस वीडियो को अन तक देखें और यह वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करेंगे और शो करेंगे और लेकिन मेजर मानिक भी तारिक साब से सवालात करेंगे तो तारिक साब आप रेडियो हो जाएए सबसे पहले तारिक साब मैं ही पहला सवाल कर लेती हूं और फिर मेजर साब भी पूछेंगा मेजर साब आपने भी मेरे सवाल का जवाब देना है वो यह कि पाकिस्तान और इंडिया आपका क्या ख्याले सर के कितना इंपॉर्टेंट है इस रीजिन में अमन के लिए इसकी प्रोग्रेस के लिए इस रीजिन के आप क्या समझते के इंडिया पाकिस्तान जो है वो आगे कैसे बढ़ सकता है पाकिस्तान तो कभी था नहीं और कभी होगा नहीं जितनी जल्दी यह प्रोसेस खतम होगा यह जो एक्सपेरिमेंट किया आपके यूपी के नवाबों ने वो दे सूनर देखिये पाकिस्तान जो बना भी था वो बंगाल की एक ही जगा से मुस्लिम लीग गीती थी वो बंगाल था उन्होंने अपना नाम बदल दिया 71 में वो बंगलादेश कहते हैं आपको तो जब एक मुल्क की मजॉरिटी पॉपिलेशन कहती है भाई हमें यह नाम नहीं चाह जो और जुल्फकार नी भुट्टो का अंदाज सिगार पीने का और आपके जो इंडिया में वो हैं ब्यूरोक्राट वो काईल हो गए कि देखिए साब क्या क्या अंदाज है क्या इस्टाइल है पकड के शिम्ला अकॉड कर दिया और फौज वापिस भेद्धी वजा इसके कि आप शिम्ला में कहते हैं कि पाकसन की अब आर्मी नहीं होगी एक लाख प्रटिंजी है वो मार्चिंग वार्चिंग के लिए काम आएंगे और जहाद आपके होंगे सिर्फ एक स्कॉर्डरन और नेवी में आप कर लिजे जो आपने करना था कराची में 1971 में आपकी कोई शिपनी होगी बजाए इसके कि हारावा मुल्क ये कहता है कि हमाई बाप माफ कर दो हमें उन्होंने गुंडागर्दी दिखाई और इंडिया के जो बिरोक्राइट है कोल साब थे और ये सब थे वो बेनजीर की चाम के अंदर फसके उन्होंने चिम्ला कॉर्ट साइन कर दी और फॉज वर क्रिमिन बजाए बंगलादेश में मुक्तिवाहनी को हवाले करते वो पाकिसान भेज दी बलुटसान में के जाके यार उनको तो मार के देखो टेस्टिंग चलती रहेगी एंडो 90,000 वर सेंट बाइ मिस्टर भुट्टो स्टेट बलुटस्तान वें तिल तो तो पाकिसान डाइड डे पंगले देश वस बाउन तूसरी बात यह है कि यह जो अब पाकिस्तान है यहां तो किसी ने पाकिसान मांगा नहीं था एंडव्यो एफपी में बाद्शेख खान की गवर्मिन्ट थी कॉंग्रिस की पंजाब में मुस्लिम लीग हार गई थी के अंदर जो चीफ मुनिस्टर थे अलाबक सुम्रो उनको असाइसिनेट करा के मुस्लिम लीग वालों ने उसके बाद गवर्मिन्ट बदली गई और बरुच्तान तो शुरू से अजाद मुल्ग था जिसको आउगस्ट की 11 को अजादी मिली इसकी एंबसी होती थी कराची क तो नो वन्टेड पाकिस्टान इन वाट इस टुड़े पाकिसान एक्सेप्ट वो महाजिर जो उर्दू बोलते हुए आपके वाले या दादा वदा आये होंगे कहीं से हाथ में लोटा मुह में पान लेके उर्दू बोलते हुए आगए और पंजाबी वो कह दिया तुमार सब्सक्राइब तुमार के लिए तुमार कोई बड़ी फखर से कहता है कि मैं तो तुर्की फॉज आई थी उसने रेप किया तो मैं पैदा हो गया अब मैं क्या करूं मैं तो अब हूँ तुर्क तो दीजादी ओन्ली पीपल ऑन अर्थ हुआ इन लवड विद दोस वो प्लं अब्डाली को देखिए वाहिद आदमी जिसने लहुर शहर को जलाया पाकिसान में लहुर शहर है जिसके अंदर हर आदमी अपने आपको अब्डाली समझता यह सिंद्ध और फ्रंटियर के बलुटसान में तो वैसे नहीं कोई मांता सिंद्ध के अंदर तो अब अज़ाद ना अर्दू ना पंजाबी लिक भी नहीं सकते बड़े फखर से कहते हैं कि हम अपनी जबान में इलिटरिट हैं देर अनो पीपल ऑन अर्थ हो विल से कि अल्ला का शुकर है सौफी सधम इलिटरिट हैं यह सड़क पे निकल के कहते हैं कि हमने तो अपनी जबान पर होना इट्स लाइक ओना टाइम जोन नहीं होता है और टाइमर पे लगा देते हैं कि तो हमें यह नहीं पता कब होगा लेकिन यह खुद ही उधर के खतम हो जाएगा और इट विल बिकम अ लैंड लॉक प्लेस जहां पर पानी की किलत होगी काबल ड्रैम के उपर काबल रिव के विझ्श मेरे सर्मेरे क्या से एक कोई भी कट्री कि जब वह बन जाती है चाहे बहुत इस एसर से है यूवजह सलाविया से से है इस तीमौर से है ने वह नहीं लेकिन भारत के भी हैं हो जाए कि पाकिसान एक फेल्ड स्टेट हो जाए वह तो आप से पहले भी कहा था कि आदेशिर काल जी भी का कहा करते थे हैं कि पार स्टेंट भारत का never look beyond their border. ये मेज़े साब को पता होगा कभी गुंजोदारों से लेके हाथ तक फौज गई नहीं गई. वो चोरा इंपायर जो बना वो खुद ही बन गया. जो आपके मच्ची बेचने वाले स्पाइस ट्रेडर से उनका इंफ्लूइंस केमबोडिया में ज्यादा था तभी तो वहां दुनिया के सबसे बड़ा हिंदू बंदिर है यह हिंदू इसम या हिंदुत्वा या वो जो सोच है डाट इस ए रिफ्लेक्शिन ओफ नॉन ग्वाइलेंस आपको यह खुदा घर में रख लीजे आप किसको क्या टेंशन है हमारे तो यह टेंशन है ना आग तक कि यह शिया कहां से आगए बीट में इनको हिंदू ने पना क्यों दे दी तो वह कसम खाएवी है मुसल्मानों ने क्या तुर्की पाकिस्तान और अजर्बाइजान मिलके अपनी फौजी ए बात करें आप किसी से कहिए का बैस सुनाया परसों वह आ रहे एर्दोगान अपनी फौज लेके बेहन बेटियों को बचा लो उनने का बेहन बेटियों को छोड़ो वह कहां कहां से आटोग्राफ लेना है सलफी लेनी है इन्होंने अपनी नैशनल डे में म्यूजिक चलाया वह तर्किश प्ले का एक एक एक्टर को एक फिक्टिशिस फिल्म के आदमी से परेड लीड करा दी इनको मुल्क में इंट्रेस्ट हो रही है हर पाकिस्तानी मेजर साहब आप गलत फौज में आ गया है अगर आप हमारी फौज में होते न जो पाकिसानी बनी इस वक्ट सब्चानी मेजर साब से भी पूछूंगी कि आप कहां तक अगरी करते हैं तारिक साब से परेड एक पर पाना चाहूंगा आपका बोट बड़ा फैन हुए तो प्लेजर तो पर अन अनौर तो बी तो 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 मिंग बैक टू को पूश्ट जो आर्दू जी ने पूछा I think the creation of Pakistan, and sir, please feel free to correct me, the creation of Pakistan itself evolved around that an anti-India state which should be a safe heaven for Muslims. Anti-Hindu state. Anti-Hindu state. So I think even in 75 years, if you have to summarize Pakistan, I think there are three or four defining factors. One is hate for Hindus, the other is fear of subjugation by India, the third is hardliner, radicalized Islam, and the fourth is foreign aid. I failed to see anything in which Pakistan can be defined as a country. And I think it's time to time. अन्होंने इन्ही चीज़ों के examples देते आये हैं. एक चीज़ भूदे, sir, आप अपने लोगों को मारने के अंदर, no country has killed more of its own citizens than the Pakistanis नहारी. प्री सेवन्टीवन बंगलादेश में और इवन बलुचिस्तान में बलुचिस्तान में और इन इस शॉकिंग जब यूएस दो हजार एक में आये थे, आप यू लगा लीजिए, शाम को साथ बजे वो तालिबान के साथ बैठे रोटी खा रहे थे, वो जर्नल मुशरफ ने पैसे लिया और अगले दिन सिवा उन्ही पर बंबिंग शुरू हो गई, ट्राइबल एरियास में. It is unimaginable for a, you know, a sovereign country, एक देश के President, Prime Minister को की आप Dollars के लिए अपने लोगों पर ही strikes और बंब्स करवानी शुरू कर दीजिए and then they say TTP इंडिया ने शुरू कराया होगा. अरे आप जिनको मार रहे हैं वो तो खोड़े होंगी या आपके तो… TTP इंडिया क्या है, सर? नहीं, दे अलवेस ब्लेम की TTP तहरीके तालिबान पाकिस्तान के तो यह बड़ी वेरी हैपिली से की यह TTP इंडिया की साजिस है, हमें इंडिया को साजिस करने की जरूत ही नहीं थी, आपने दो हुजार, सर, इफ आइम राइट, दो हुजार दस तक इन्होंने जो ब्रिटिश ने 1890 जब डूरेंड लाइन बनी थी तो नौर्थ वेस्ट फंटियर प्रविंस नाम रखा था, इधर यह था उदर नेफा था, अपनी इनकी इस्टर लिमिट, राइट, यह दो हुजार दस में जाकर इन्होंने नाम बद्दा था, अंडर सम 18th Amendment और फिर भी इन्होंने पक्तूर्वा के साथ खाइबर लगा दिया था कि नैस्टनिजम को दबा के रखे, यह रहे, रहे, यह रहे, और इवन तो, कमिंग बैक तो, जब इंडिपेंड़नेंस आई, तो उस टाइम, I think Mr. Jinnah को ब बहुत ही कम देशों में हुआ होगा कि एक टेंपरेरी कैपिटल बना दी गई हो, और उसके बाद फिर सालों बाद शिफ्ट करके निया शेहर बना हो, इस्लामबाद, मतलब इट इट इस शोज की जो स्टैटेजिक लेवल के डिसीजन कितने अमेच और एड होक थे, और फि सब्सक्राइब को जिस्ट बिकॉज की सेंड इंडिया हम पर अटेक कर देगा अपनी पूरी शुरू से इनकी वह इडियोलोजी रही लेकिन सर इन्होंने है तो अक्टोबर 47 में इंडिया पर अटेक कर दिया था अब बिलकुल और और देट राधर ऑपोजिट हमार की बात यह है यू नीड तो बी स्पेशलाइज इन्या मैडनेस तो सच डिग्री के यू आक्ट टोटली अगेंस्ट दी अब्सेशिंग यानि आपको बिमारी हो बुहार हो और आप जाके बाहर कहें बरफ रहा कहा है मैं उसमें डुक्की मार दो मतलब या पता नहीं आग लगा ले धने लाग यू आपको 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 आध्या मैंस्टनी को मानता हूं कि सब्टी सेवन 48 में अटैक कर रहे थे हम पर तो जब रव्या डिवा था पंजाब नेशनल बंक इदर आगया था यह थिक पिच प्चेंटर क्रोड रूपए इंडिय nei देने थे पासिशिंछ देने correct you if I may my understanding is के वो जो पैसा था वो मिलने के बाद अटैक हुआ पैसा रुकावा था ये गांदी जी की उसमें प्रेशर पड़ा क्या आप पैसा दें उनको दें and he had this fear कि ये गरबर होगी कुछ बट इंग्लिश बोलते थे दोनों नहरु जी और ये आपके जिना साब अलग अंडेस्टेंडिंग थी ये नीचे वालों को कौन बात करता है गांदी गभार खान ये किदर से आ गए इंग्लिश मीडियन दे नहीं लोग तो इनके पैसे छूटने के बाद ही अटैक हुआ वि सब्गलिश फटीज के अटिशन के इन ले रिक कस रोड इनके पैले मार्च का सथ ती लिच बेस्ट ती बॉक्ट फिक पाकिस्तान् के पहले मार्च पास के अंदर ते इंडिंध have guns. These guns were bought from the French and supplied to the Pakistan fledging army. And on that, because of that, my grandfather then became an intending evacue and he had to leave India, they were going there. So, they had guns to take them. Okay. If we take these guns, the French abandoned rifles, if we give them 12,000 rupees, which is the governor general and the government of Muhammad. You can't believe है उस जमाने में क्या लूप मार हुई हमारे कराची के बीच में फ्रॉंट एक्स वान दे मोड बीटिकुल सीशोर्स एनिवेर और उसमें कई हजार कोरों के बनाएवे हट्स थे इन्हों ने वो हट्स को कंफिस्केट किया अपने नाम यह कहके के बंबई में चोड़ाएं हू दिल्ली में प्रॉपटी का यह है तो मुटाला पैलेस मुझे दे दो हर जगह यह मानी हुई इस शक्स ने अपनी अपने दोस्त की बेटी भागाई 16 साल की उमर में दोसाल की लिव एज चाइल मोलेस्टर यह भी नहीं है उन लोगों का सूच यह जो दिल्ली लखनों में ब में तो बाच हो जाती ना तो आजाती है तो आजा नहीं तो ने साभने तीक Days अव्म में पूरिगते अपने जो बात की लेकिन सार passionate पाकिस्तान की क्योंकि आफगानिस्तान के लिए चाइना के लिए तो है कि अगर उनका सीपैक देखें उनको रासता तो यहीं से जाता है वहाँ पे तो आपको क्या लगता है कि अगर ये टेंशन थोड़ी काम हो जाए दोनों कंट्री corrupt की कोशिश तो की जा सकती है या नहीं कोशिश भी नहीं की जा सकती है सबसे पहãyLAY नशचांजा अगर चाय पाकिसंता कुई क्रिटिकल आई नहीं है कि उनके बिना चायना को संस कहलेंगी राधर इन टू फ्रन्ट वर अगर चाइना के साथ इंडिया का होता है चाइना विल बी मोर देन हैपी कि बेशक पाकिस्तान हार जाए, इंडिया उदर बीजी रहे तो चाइना आपको ऐसे ग्रांट्स वैसे नहीं देता जैसे अमेरिका ने आपको दोहजार एक से अब तक 19.13 बिलियन डॉलर तो 32 बिलियन डॉलर तो जिस ट्रांजेक्शन के दे दिये थे, सरी ट्रांजेट के, चाइना इस डिफरेंट बॉल गेम और अफगानिस्तान के लिए भी, यह पाकिस्तान ने इस दुनिया पे इंसिस्ट करने की कोशिश करी कि हम अ इनकी जब से मतलब तालिबान बना था वो दियोबंदी मदरसाज में जनरल नसीरोला के अंडर, तब से लेकर अब तक पाकिस्तान ने पूरी कोशिश करी है, इनको कंट्रोल करने की, तो यह एस दे से इनकी से हो सकती है, बट देकर लोट कंट्रोल तालिबान, तो किसी भी और इस तालिबान वाले लास्ट छे महीने के केस में पाकिस्तान ने अपने आपको इंटरनेशनली इतना आईसोलेट कर लिया है, जो मतलब अमेरिका में, यूरोप में जो आम आदमी, अक्सर आप जब भी ट्रैवल करते होंगे, आप भी गए होंगे, अक्सर लोग इंडि पाकिस्तान ने एक तूरे देश को तबाह कर दिया, और इस कारण अब उसका रिप्रिकर्शन ये हुआ कि अमेरिका को अपनी हार और अपनी शरम की वज़ा से, जब अपनी कॉंग्रेस कमेटी में, यूएस सेनेट्स में जवाब देने पड़े, उसमें जब पाकिस्तान ख तो ठीक है, आपका उधार इतना है कि आप अपनी स्टॉक मार्केट सारे एसेट्स में तो नहीं उधार सकते, दुनिया का ऐसा कोई इंडेक्स नहीं है, जिसमें आप लास्ट के दसपंदरा में नहीं है, सिरफ एक में आप सबसे उपर है, इसमें आप नमबर 14 पर है, कि कि जल्दी ये देश गिर सकता है, तो कुछ अफरीकन, इराक, लिबिया, यमिन के पीछे ही हैं आप, तो कहने का मतलब ये है कि इंडिया को एक्षिली कुछ करे बिना भी, अगर हम बैठे रहें, as they say, you don't need to disturb your enemy when he is making mistake, आपर आप, इंडिया is just watching, wait and watch चल रहा है, आप खुदी इतने गलट डिसीजन पे गलट डिसीजन लिये जा रहे हैं, कि पाकिस्तान अपने आपी इंप्लोड हो जाएगा, इसको मतलब, अब, से पहले TTP उठेगा, आपके North जाएगा, सिंद्ध होगा, बलूच होगा, you will break down into a small Punjab state, और इसको कोई, it's very possible to stop it now, especially the present government है, इनों ने बस वो आग में घी ही डाला है, जो process slow हो सकता था, इनों ने उसको push ही दिया, it is not that, इनों ने help किया है, कि आजी, बिल्कुल ही, आप की कर कि ये तो बहुत का जा रहे है, जो इमरान खान की गर्मेंट आई है, उसने और जादा मुल्क का बाड़ाई किया, बेतर कुछ नहीं हुआ, लेकिन तारिक साब, I.M.F. ने भी इनको मना कर दिया, जो इनकी लोन लेने ये गए गए थे, वो उन्होंने कह दिया, कि दू मोर और बाहर निकाल दिया इनको, तो अब ये करेंगे क्या, क्योंकि तारिक सार, इससे पहले आप जवाब दे में, एक छोटी सी बात, बीच में आपने खान अब्दुल गफार खान का नाम लिया था, मैं भूल जाओंगा, मैंने आपकी एक इंटर्विव में सुना था that you met him, कभी भी प्लीज दो तेल अबाउट दाट, I would love to hear about that. मैं बात करते हैं उस पे, मैं जड़ा मेरी सोच अलग है इस मामले में, क्योंकि जो कन्वेंशनल विजडम है उसमें पाकिसान को as an entity, as a state के हिसाब से, a place where you cultivate terrorism, यह सब इज़ाम भी लगा दें, तब भी मैं आप इसको यह बताऊं कि that is not the real problem, जो असल problem है, वो है उस सोच का, कि रोजए कयामत आनी है, और जितनी जल्द आए, उतना बेहतर है, क्योंकि यहां तो हमें कोई girlfriend मिलने वाली नहीं, शक्ले हमारी ऐसे कि बेहरतों वाली वो जाली वाली तोपी हो, पता नहीं क्या क्या पहन के आते हैं, तो हमें को date with, आज भलते कैनेडा में एक article छपावा है, एक बंगलादेशी बच्की का, कि देशी लड़कियां, दिल लड़कियों को कब इजाज़त मिलेगी date करने की, आप तक यहां पे कि भी नहीं, third generation को नहीं, उस बात को छोड़िए, असल threat है, उस सोच का, जिसके तहद life begins after death, जिसको आप counter नहीं कर पाएं आग तर, ना seriously लेते हैं आप, और ना यकीन हैं आपको के घजवा-ई-हिंग कोई philosophy है, इसलिए अमेरिका में देखिए, नाइन 11 की ट्रेंटिए तैन philosophy पे लोग कोई नहीं पता, 9-11 को हुआ क्या, उनको वो Japanese attack on Pearl Harbor याद है, क्योंकि इसमें फिल्में ज्यादा बनी है, सो जब दुनिया की middle class पढ़ने वाले लोग इसमें हों के Google में जॉब कौन सी मिल रही है, CEO कहां से बनना है, fair and lovely cream वाली लड़की कैसे मिलेगी दुलन में, जब इस चेकर में पड़े वे हैं, आपको क्या पता है कि दुनिया भर का मुसल्मान जो सियासी मुसल्मान है, वो कहता है, मौत कब आएगी मुझे, और मौत उस वक तक नहीं आएगी, जब तक हिंदुस्तान का हर हिंदू मुसल्मान होगा, और हर हिंदू temple destroy होगा, ये non-ser इसलिए ले ले लेते हैं, आप लोग इंडिया के अंदर, ये हर मुसल्मान के जहन में हैं, चाहिए वो जितना भी progressive हो जाए, liberal हो जाए, कुछ भी हो जाए, क्योंकि हमाँ तो पैदा होते ही, ये नो, खतने के बाद बाल कटते हैं, और उसके बाद अल्ला हुआकबर की और फिर हम अर्बी में पढ़ते हैं, कुरान जो गलत order में compile हुआ हुआ है, आपको किसी कुरान में पहला word इक्रा नहीं मिलेगा, और इतनी हिम्मत वाला कोई नहीं मिलेगा, जो कहें कहां चला गया पहला word कुरान का, आपको जिम जोन्स का पता होगा, वो जो साउथ अमेरिका में गयाना में जाकर चारसो आदमी डूप के मर गए, वो कुंता कि क्रिश्चिन उल्ला ने कहा कि तू मर जाएगा, मज़े ही मज़े हैं, मर गए चारसो यह सुसाइडिल जो हमारी वो है, ट्रेंड इस्ट्रेंड में इसलिए 500 साल से कुछ नहीं बना, गदागाडी से आगे नहीं बढ़ सके हम, बलकर मैंने देखा स्कूटर भी गदे के साथ बंदा हुआ था, कल वीडियो देखा पाकिसान में, गदे की पूंच लेके बंदा पीछे मोटर साइकल पे जा रहा है, अब वो बैठी जाता गदे के अपर, there is nothing being done, आप मुझे बताईए कुछ चीज किसी ने इन्वेंट की हो, सर एक चीज़, सर एक चीज़, अगर सारे पाकिसानी ऐसे होते तो मैं और आप क्यों ऐसे नहीं है, नहीं आप कहां से पाकिसानी है, आप तो इंसान है, देखिए मेरे एक सीधी बात सुनिए, all of us are children of Hindustan, बच्चियां वैसी समझदार निकलती ही क्योंकि उन पे उनके कांदों पे किस्टॉल रखके नहीं चलाए जाती है, हमारा काम होता है बीवियों को और बेटियों को संभालो, संभाल करो, कुप, कुफर से, इसलिए जो लड़की किसी से प्यार करती, उस से शादी नहीं कर स कर सकती है, लेकिन डेट पे नहीं जा सकती है अपने स्कूल में अपना जो है, इतनी पिटाई करता है चोटा बाई, और बाप जो है, यू बैटके देखता है, जवान का बच्चा है, वो पैन को पिट डाला, लड़के के साथ गई थी, अब लड़के के साथ गई थी शुक इंडिया, वो एक ब्रामा थे, साथ गई अखर देखती है, उसको बड़के इंडिया में मोटर साइकल पे क्या कहते है, उसको स्कूटी, स्कूटी पे मिडल फिंगर दिखा देती है, इंडियन लड़की, तो मैंने उससे पूछा भी कि निकाब क्यू पहना है बेटा, अपने काम से काम रखो, लेफ्ट टर्न लेनी नहीं आती, इतना उसने मुझे डांटा, मेरे साल नर्गिस बैठी ही थी, वी वर सो हैपी टू सी विमन शाउटिंग है जांस, हमारे यह से बुड्डियों के ओरत शाउट करती है, चाबी का गुच्छा यहां लगा के, अरे क बता ही चलता है, वरत आ रही है, यह जा रही है, उपर सर पर डाल देते हैं, आप हर्याने में जा के देखें, I couldn't tell whether she's coming or she's going, यह हमने राके हिंदुस्तान पर डाला है ना, बिल्कुँ, बिल्कुँ, आपने अलग करने की जा, उनने का, दवो यहां से निकलो, अब देखि कि कुरान था उसको हटा दिया, अरे हटा देते तब दंगा, रख दिया तब दंगा, तब दंगा, that means there's something mentally wrong with you, if the Hindu temple keeps a कुरान, I would take it as an honor, हां, तो मैं पूरी स्टोरी उल्टी संजा, बाद में मैंने का कि यह देखो, कह रहें कि कुमिला के अंदर जाके उन्होंने मंदिर के अंदर कुरान, their understanding was कि कुरान की बेजती हो गई, एक Hindu मंदिर के अंदर रखे जाने से, और फिर कह रहे हैं, कि हर non-muslim को दावत दो, अरे इस अपसाइड डाउन वर्ल्ड जिसके अंदर जो असल सियासी आइडियोलोजी जमात इसलामी की, आप देखिए, बंगलादेश में जो भी हुआ, जमात इसलामी और तब्लीगी जमात की लोग कर रहें, यह सब आपकी पैदाइश है, सर, मेजर साहब, आप के यहां है, ज जाके अब तक सेट करके आचुके होते, इस तो आप बैठे हुएं को दस, पचास हजार मदर से चल रहें इंडिया में, और यू पुरानी दिल्ली के अंदर हमारा बंदा, है, अठारा साल से बिल्ली का बिलनी पेकिया है, तू क्या कर लेगा, तू जानता मैं कौन, क्या कर लेटेश से, अगर हिंदू आ रहे है, तो आपको तकलीव क्या है, वगानिस्तान से सीख भाग के आ रहे है, कहां जाएगा, शिक्र, उनको तो कहना चाहिए, जाओ भई, वह सात्म खरिस्तान है, वहां चले चले। आपेस्ट मुआ चैना है but you have to focus on that doctrine that you are fighting you are not fighting individuals you not fighting anything you're fighting a death cult that says जब तक सारी दुनिया तबानी होगी, civilization मर नी जाएगी हमें date करने की जादथ नी मिलेगी इसी रिये 72 की choice दी है हमें चार तो बीवियां यहां है और what your right hand possesses इसका मतलब है sex slaves उसके बावजूद इनको और चाहिए तो उन्हें का उसके लिए तो आपको मियां मरना पड़ेगा और दो चार को साथ लेके मरें अभरेगा इस इसे रिस्पेक्ट आइडियोजी प्रोटेक्टेट बाइडिकॉशिशन अभिट इंडिया अपके भुगतिय है अमने तोड़े आप से का था आपको अमबेतकर साभ ने कह दिया था ना कि आपने का नहीं रखेंगे तो सही वह बॉला ना आजाद को रखेंगे उसके बादानी चागला साभ को रखेंगे तो आपने एजुकेशन मिलिस्टर रख दिये मेजर साभ मुझे यह बताइए कि अभी जो कश्मीर में गडबर मचीव यह उसमें कहा जा रहा है कि उसमें अफ़गानिस्तान से कोई तालिबान है जो इस तरह के टैक्स कर रहे हैं वो कहां तक बात ठीक है नहीं नहीं अफ़ तालिबान का कोई लिंक बन यह दिस इस अग में तालिबान की सरकार थी तो उनसे क्लिरली पूछा गया था एक दो बार मतलब पाकिस्तान ने तो बहुत प्रेशराइज करा कि आप यह हमारी जिहाद कश्मीर में जॉइन करें बट थोड़ा सा अफगानिस्तान की वैसे भी हिस्ट्री देखे तो अफगानिस्तान है वी वाटेवर भी माइट थिंक आफ देम उन्होंने दे है प्लेड इट वेरी वेल नेवर की इंडिया पाकिस्तान राइवैलरी में करश नहीं होना है जहां जहां जरूरत थी उन्होंने अपने कार्ड्स ठीक प्ले करें और इवन जाहिर शाह तक तो अट लीस दे वर वेरी ग फॉरंट टेरिस्टा मारे जाते थे मैंने भी दस काफी साल मां बिताए हैं वो एका दूका मरसिनरी होते थे जो कॉंट्रैक्ट किलर्स बनके यहां आते थे और इवन जाए जाए बुल्ला एक उनके स्पोक्सपरसन होते जोने दोहजार दस में भी एक स्टेट्मेंट दी फिर स्पूछा गया था उनसे विन तालिबान वाजट पीक अगें ठीक है सरकार नहीं थी पर फिर से पार्फूल एंटिटी बन गये थे तब भी उन्होंने बोला था कि नो हम एक्शली वो ठीक है पचास सतर हजार एक लाक लोग होंगे यहां पर पतलब ऐसा कुछ लॉज बनानी है वैलिडेशन लेनी है तो तालिबान हैस नो रीजन टू इंट्रफेर इन कश्मी यह पाकिस्तान आई डूनों किसने बोला होगा इसका कोई लिंक है नी इसार था सेम टेर ग्रूप्स जो पाकिस्तान ने सालों से क्रेट करें हैं और जो इंफिल्ट्रेट को करते रहते हैं जो पीक आई है थोड़ी सी पिछले अफ़ते दस दिन में आज भी शाम को दो कॉमन लोग वो लिक्षे वाला लेबर वो गुलगप्पे वाला दुकान दार वो वैसे लोगों को मारने पे आगे क्योंकि अगें उन से ये देखा नहीं जा रहा कि कश्मीर प्रॉस आ रहे हैं तो अब उन्होंने सिविलेंस को करना शुरू कर दिया टार्गेट की ति लोग डर के यहां से भाग जाए तो इस अनो ब्रेइनर सब को पता है वो स्टैंड्स तो गैन फ्रॉम इट तो कंट्रोल टो किया जाएगा अफ़ोर्स अगर पहली जो वार थी आपको य 9-11 के बाद कोई एक हफ़ता उस एरिया में बंबार्डमेंट रुख गई क्यूंकि कंदूस से कमसकम पचास हजार पाकिस्तानी फॉजी वर ट्रांसपोर्डेट बैक टू पिशावर इपाजना अपकर रहे हैं इस पाकिस्तान आईसाई ब्रेड सूडनीज थे वहां पे बर्मा से कई लोग थे इंडोनेशिया यह उन्होंने अपनी आइडेंटिटी चुपाने के लिए फॉरण वाइटर्स को कंदूस में रखावा था मुझे डर है के देर टूड़े देर इस अबिगर एक्सेप्टेंस अफ इस डॉक्ट्रिन के हिंदुस्तान हैस तो बी डिस देखिये और यह जो नया मलेशिया पाकिस्तान यह नॉन एरब नॉन इरेनियन जो एक डिजाइनर फ्रंट बन रहा है इसके अंदर भी सोच वही है कि अधिस इस प्रॉब्लम इंडी एंड हाव तो लिंक अप विग चाइना इंड चाइन इस डिजाइन वह और बात है कि च चाइन इस प्रॉब्लम इस प्रॉब्लम इस जंगल वह तो कम असकम थोड़ा बहुत उसको काम करना भी आता है यह हमारा जो खान है यह तो वह सुयां चब हो रहे हैं तो आप वैरियेशन देखिये के फ्रॉम ट्राइंग तो अक्वायर नुक्लियर बॉंब्स तो चाकू जनी और सुई तागा यह वराइटी कितनी है और अल इस स्टमिंग फ्रॉम नॉन साइंटिविक नॉन रैशनल अप्रोच तो सॉल्विंग अ प्रॉब्लम कि इनके जहन में यह हनूद और यहूद का मसला इसाई को रिवट लेंगे और वर्ल्ट हैस तो कम तो एन एंड यह कहीं आइडियालोजी नहीं है जो कहता है कि सिविलाइजेशन हैस तो बीडिस्ट्रॉइड इनको अपनी कॉंट्रिक्शिन निसान में आती कर बनाया था तो तो तोड़ दो मेहनत से बनाया है स्टीम एंजिन बनाने में बहुत मेनत की होगी कुछ जहाज मैंने कहीं पढ़ है से लिए अंग्रेज आया उन्होंने रेल्वे स्टेशन और इस तरह की सारी चीज़े बना दी है और चाइना के अपडेट कर कर देता है तो अल्ला ने हमें मेहनत से बचा के रखा हुए दूसरी काव में आती है और हमारे चीज़े बना के चली जाती है तो अग्रेज बना के चली की हमने खुद तो कुछ नहीं बनाया वो जो हसानिसार साब कहते हैं हमने चार पाई बनाई है जिस पे बैढ़ के हम दूसरों को बुरा बला बद दूआएं देते हैं जन्दों में जाने की दूआइं करते हैं पुछना पड़ेगा कि ये चार पाई का एक चौथाई हिस्से के अंदर नाडा क्यूं होता है उस पे बैठने की जगा क्यों नहीं होती है मुझे उसका किसी ने समझाया कि वहां बैठ कि आ वजू कर सकते हैं कैसी कैसा पलंग है कि उसके अंदर फ्री फोर्थ कवरेज है और बाकी आप गिल गाईं पीच में बच्पने में लटक जाते थे नीचे गिल जाते थे कि आपने बीच में बड़ा अच्छा पॉइंट बोला था इससे पहले कि आजदू जी और हसाते ने मैं उसमें वाइज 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 वाट तु कम बैक अई अग्री विद यू कि जब वो तालीबान बोल रहे थे आय वाज त्राइंग टू एक्स्प्रेंड कि मिलिटेरिली वो क्यों नहीं आएंगे हां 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 बट यॉर वेरी राइट कि यह अब ब्रीडिंग ग्राउंड बहुत मेजर बन जाएगा यहां कोई यूएस प्रेजन्स नहीं कोई नेटो इट इस लाइक फ्री रन पहले जो था मेज़े साब देखिए एक सुमाली आ कि यहां ने की किस्के अरे उनका वह बोली पास्ट वे शॉकिंग पास्ट वे जैसे खटोला आया था उस पे उन्होंने रख दिये वो पासवे हो गए और उसको सुमाली को नाम नहीं ले रहे अरे कहीं महामाद हो गया तो मारे गये और उदर देखिए वह बंगलादेश के इंदर जो हो रहा था वहां पर भी नहीं कुछ कह रहे थे कि किसका टेमपल तोड़ रहा है वह कौन मार रहा है ऐसे डर के बैठे हैं मारी फैमिली में ज़रूत से ज्यादा जेनलिस्ट हैं डरे रहते हैं लोग कि अरे सर अपना मूँ जरा वो करिये सर कुछ कह दिया यह हो रही हैं यह वेस्टन मीडिया इस कवरिंग इंटॉलरेंस और राइज इन साउथ एशिया और बंगला देश में हिंदुत्वा पर कॉन्फरेंस करा दी अब बताईए वो अफगानिस्तान में तबाहिं मची विये उनने का यार यह हिंदू करा रहे हैं यह को हिंदू करा र चाबिया भी दे शरी हमारे यह बाहर जाके थोड़ा वोकनेस की प्राबलम हो जाती है लोगों को यह जिसी जा ब्राउन मैं सिंड्रोम वह बाहर जाती है अब समझदार ब्राउन है तो यह जादा जरुरत होती है ना आप कॉमन डिसकुशंज में पैनल्स में डिवेट्स म मैं इसका आपको एक्जांपल देता हूं कोई बड़ा सीओ हिंदोस्तानी अगर किसी छे महीने के एक्सपीरियंस के इंटर्न वाले को भी किसी से मिलवाने ले जाएगा वो उस इंटर्न को एड्रेस करता रहेगा बजाए कि उस चालिस साल के एक्सपीरियंस वाले सीओ ने इनके जनलिस्ट को बुला कर पूरा रशिया रिवाइव करवा दिया वेस्टन मीडिया में और बाद में उसको उसको वो पुलिट्सर भी मिला बाद में या एक और रवार्ड मिला था I'm forgetting the name of जनलिस्ट फिर उसके बाद रीसेंट्ली यह सब इनके स्कैंडल आते रहते हैं और तो they themselves are actually such a I mean they've forgotten what media and journalism is they have started to control by narrative control and opinion shaping and all that तो काफी बुरा हार है उसे साफ से और जिस तरह का aggression India face कर रहा है internally from these quarters in Western media it is actually कि मतलब वह होता है common सी बात है जैसे आप अगर सौ मीटर swimming कर रहे हैं लास्ट के दस मीटर हमेशा सबसे difficult ही होते है यह तो उस तरह का difficult time है but I'm sure we'll share आप जब चाइना पाकिस्तान अफगारिस्तान की बात कर रहे थे मेरा इमान है की and I would like your advice on that की चो शिंजियंग प्रोविंस में इनका यूगर मुस्लिम्स वाला इशू है और फी उपर इस तुर्कमेनिस्तान इस्लामिक मूव्मेंट है चाइना इस वेरी स्केर्ड की यह आपस में connect ना हो तक इदर अप्राइजिंग ना हो तो पाकिस्तान को चाइना का तालीबान टेक में दो तीन किसम के मुस्लमान हैं जो मिंग मुसलमान हैं नौ्स वेस्ट के अंदर नौ्थ में बिलकुल डेएफली इंटु चाइनीजी सोसाइटी यह जो हमारे साउट वेस्ट के हैं जो लगडाख साइट पे और दर कहते हैं that is Chinese a result of Chinese occupation of निबेट जो उनके तुर्कमनिश से कनेक्शिंस थे वो तूटे और यह सब हुआ हमारे एक कनेजियन है जिसको पकड़ा हुआ अब छे साल से रहीम, I forget his full name रहीम, he was visiting Uzbekistan, वहां से उठा के लेके गए and he is now in prison for even though he is a Canadian, उसको ने दोरों को दो को छोड़ दिया, उस विचारे को हुसेन जलील नाम है, he was not released because China has this fear that they and they recognize the truth that they are in occupying power in Tibet. तिबेट पे aggression करके वो पूरा एरिया जिसको वो आपके इंडियन साइट से भी कब्जा किया हुआ हुआ है वहां पे यह नहीं नहीं वेस्ट में जो है लदाफ के पास का एरिया ना वेस्ट की वात है, हाँ जी बिल्कु बिल्कु जी वहां पे भी कब्जा किया हुआ है अक्साइचीन जी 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 अक्साइचीन, they don't want to be known as an occupying power despite the fact that today it is the East India Company of the world. आप एथियोपिया को देखिये, जैंबिया को, जिंबाववे को, पेरू को दाके देखिये, वहां से टिन जो है उन्होंने पूरे mountains जो जहां से टीन extract होता है, वह कब्जे में लेके खरीद ली हैं उन्होंने. उनको उनकी जहन में, मैंने दो हक्ते पहले लिखा भी था, कि what do Chinese think of when they meet what they call the white devil or the black devil. हम आप जो हैं, we are in the category of the black devils. यह जब पीकिंग के अंदर के साथ जो गए थे हिंदुस्तानी फोजी तो उनको वो address करते थे as long-nosed you know, कुछ ऐसे लेकिन जो हिंदुस्तानी फोजी थे, we were considered as rats in their eyes. चाइना की dominant इस वक दुनिया में यह philosophy है के बाकी लोग तो इंसान ही नहीं अभी हैं. आप पाकिसान में एक क्लिप था के दो चाइनी आपिसर्स एक गाड़ी यह बैठें, पुलीस वाला उनसे सवाल कुछ रहा वो गर्दंत भी नहीं मोड़ रहें. अब वो पाकिसान इसु रिटेंगे रहें, sir, वो ते गाली नहीं कर दे मेरे ना, बात ही नहीं कर रहें, they are not even turning the neck, they don't even dare to tell you the name. ठूप देंगे आपके उप सब्सक्राइब कर देने हो, जितने मर्दी मांग लो हमने कुन से देने, तांक्यू सो मच कि आप दोनों ने जोइन के जाते जाते, सर, तारिक सार मैं आपको बुक दिखाओं, कि मुझे संजे डिक्षिट जी ने अपनी बुक भीची है, और अमेरिका से उनके दोस्ते किसी ने और आपकी बुक के लिए मैंने कहा है यहां पर और उन्होंने जो बुक स्टॉर्म वैलूम कहने के मंगा देंगे, तो जैसे आपकी बुक कहेगी वो भी पढ़ना शुरू करती हो, वो संजे डिक्सित ने पिछले शो में कहा, कि आपने म मैं तो करूंगी, मैंजर साब अगर आपको मौका मिले, just as an educational piece, उसके अंदर, I have deconstructed this whole notion of the Islamic State, के यह तो है यह नहीं, यह तो प्रॉफिट की डेथ के बाद ही कुरेश और अंसार, मार, पीट, जूटा, ठारा, घंटे, प्रॉफिट की बॉडी, मैं की गर्मी में रखी रही, दफनाने पर तयार नहीं कोई, कि चाबी कुझी किसके पास जाएगी, सब के सब सास बन गए, and that, I read about that, yeah, so, आप सोचिए कि at no state, पहला अरब जो गया है, जिरूसलम, ये क्लेम करते हैं ना, कि यहुदी आगे, बैट गे, ये 661 में पहला अरब पहुंचा है, जिरूसलम, जिरूसलम, मस्जिद अक्सा कोई चीज नहीं थी, जिसका जिकर करते हैं, उससे पहले तो आपके कोचिन में बन गई थी मस्जिद, अच्छा, वहां कोई आपका ऊपर बाला, यूपी का गोरा मुसलमान नहीं गया, अब्दुलकलाम वस इंडियन मुसलिम पॉ थी, यमन और आपके मलाबार कोस्ट पे इसलाम से बहुत पहले के तालुक आते हैं, नहीं के दो, बट एनीवे, इजाज़त दीजिए, थैंक्यू सो मैश सर, थैंक्यू, बहुत शुक्रिया, आपसे बहुत सीखने को मिलता है, डेफिनिटली दुबारा में दो, थैंक्यू दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंतक देखा होगा, और इस वीडियो में आपको काफी कुछ जानने को मिला होगा, और वीडियो को आपने काफी एंजॉय किया होगा, ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और बेल का बटन जरूर प्रेस कर दें, ताकि हम आपके लिए ऐसी नॉलेजिवल वीडियो लाते रहें, और वीडियो अगर आपको पसंद आया, तो इसे लाइक और शेर जरूर कर दें, तो अगली वीडियो तक आप अपना ख्यार रखिए, हम जल्द मिलेंगे, जै हिंद, जै भारत!